तो दोस्तों, maddam sir और शुभ लाभ दोनों ही अपने अपने जगह पे एक अच्छे सीरियल बन के उभर के आई है। बीते कुछ दिनों में अगर सोनी सब के शोज के बारे में बात करें, क्योंकि इसी बीच बहुत सारे सीरियल आ चुके थे सोनी सब पे, जो कि अभी फ़िलहाल नहीं है, ऑफ़ एयर जा चुके हैं। अभी maddam sir और शुभ लाभ दोनों ही अच्छे सीरियल है। अगर सच कहा जाए तो शुभ लाभ थोड़े आगे ही है maddam sir से। एपिसोड के मामले में तो नहीं, लेकिन अगर टीआरपी की बात करें, एवरेज टीआरपी शुभ लाभ की आप जीरो मान सकते हो और maddam sir की जीरो रहती है जनरली। लेकिन फिर से वही बात आ जाती है दोस्तों, हर कुछ आप टीआरपी से जज नहीं कर सकते हैं। आज का मुद्दा हमारा यही है, कौन सा वो शो है इन दोनों में से जो कि आगे जाके लंबे टाइम तक टिक सकता है। आइए पता करते हैं। उससे पहले आप अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा Bitu Pur को। तो दोस्तों, जो अभी शुभ लाभ की टीआरपी आ रही है, अभी के तुलना में टीआरपी पहले वाले टाइम स्लॉट पे ज्यादा आ रही थी। इसका रीजन मैंने पहले बताया भी हुआ है। वागले की दुनिया देखने के बाद बहुत कोई चैनल को चेंज भी नहीं करते थे, इसीलिए कभी कभी टीआरपी में भी थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हो जाती थी। अगर बात करें दोस्तों शुभ लाभ की, जो कि बेसिकली लक्ष्मी माँ के ऊपर बेस्ड है, और अगर बात करें maddam sir के स्टोरी लाइन की, जो कि बेसिकली सोशल इश्यूज पर बात करते हैं। अगर बात करें खासियत की दोस्तों, maddam sir में स्टोरी की कोई कमी नहीं है, एक के बाद एक केसेस आते रहते हैं, जिससे कि डिफरेंट डिफरेंट स्टोरीज ऑडियंस को देखने को मिलते रहते हैं। और शुभ लाभ के तुलना में maddam sir के अंदर में भी कुछ ऐसे खासियत है जो कि इशारा करते हैं maddam sir बहुत दूर तक जाएगा ही। जैसे कि लल्ला हो गया, डीएसपी अनुभव सिंह हो गया, हसीना मलिक की शादी हो गई, ऐसे ऐसे टॉपिक है जिससे कि maddam sir पर कभी भी खतरा है टीआरपी के मामले में उसे टाला जा सकता है। इसीलिए एवरेज टीआरपी के मामले में अगर कम भी है maddam sir, फिर भी मुझे लगता है शुभ लाभ के तुलना में maddam sir ज्यादा टाइम तक ऑन एयर रह सकता है। हालांकि मैं तो चाहूंगा दोनों ही शो ऑन एयर रहे, ताकि जय प्रोडक्शन अपनी ताकत सोनी सबके अंदर बनाए रख सके। आपकी राय मैं कमेंट सेक्शन में जानना चाहूंगा। एग्री करते हो तो वीडियो को भी लाइक करते हुए बता सकते हो। मिलेंगे एक और वीडियो में, बाय।